मुस्लिम समाज को 5% आरक्षन की मांग को लेकर महराश्ट के नाखपूर में वंचित बहुजन आघाडी द्वारा प्रदरशन किया गया वैसे तो वंचित द्वारा समुचे महराश्ट में प्रदरशन किये गए जहां 5% आरक्षन का प्रस्ताओ जल से जल गिदान सभा में पारिद कर मांग पर अमल किया जाए ऐसी आवाद इस दोरान बुलंद की गई हमारी मांगे यह है कि हमको 5% किसी भी हालत में हमको मोजी सरकार ने देने को हो ना हम लोग आरक्षन देने को हो ना हमारे बच्चों को इस खूल में शिक्षा का यह तमाम चीजों का हमको नौकरी का आरक्षन मिलने को हो यहां पर हर किसम की सहुलत मिलना चाहिए यह हमारा उद्देश है आज वंचित बहुजन आगाडी के तरफ से नाकपूर में नाकपूर में नहीं तो पुरे महाराश्टा में सभी जिला कलेक्टर पर और सभी मुख्य स्थानों पर पुरे महाराश्टा के अंदर में सभी तालूका और जिलास्तरिय मुस्लिम समाज के समर्थन में यह मुस्लिम समाज को पुरे देश में महाराश्टा में 5% आरक्षन मिलना चाहिए और सभी धानिक तोर से मिलना चाहिए इसके लिए आधर ने बाड़ा सभ अंबेटकर इन्होंने एक आदेश जारी किया और उसी संदर्ब में बाड़ा सभ अंबेटकर ने एक मुहमत पैगंबर बिल तयार किया है और उस बिल के माध्यम से हम महाराश्टा सरकार को यह आगा करना चाहते है बाड़ा सभ अंबेटकर ने एक संदेश दिया है कि मुस्लिम समाज को उसके संखों के अनुपात अगर आप नहीं दे सकते तो कम से कम मुस्लिम समाज को पाच फिजदी आरक्षन नोकर्यू के अंदर में और शिक्षा के अंदर में मुस्लिम समाज के संबान में यह आरक्षन मिलना चाहिए क्योंकि हमारे देश में जब पार्लेमेंट के अंदर में मोदी और भारतिय जंता पार्टी की सरकार जो 15% अपर का समाज को उगर 10% आरक्षन दे सकते है शिक्षा के अंदर में और नोकरी के अंदर में उस समाज के लोगों को 5% आरक्षन यह नोकरी में और शिक्षा में मिलना चाहिए यह मुहमत पैगंबर बिल का प्रारूप है और सच्चर कमिटी भी यही रिपोर्ट कहती है कि इस आधार पर मुस्लिम समाज को अगर सही माइने में सामाजिक न्याय अगर देना है तो मुस्लिम समाज के हाग अधिकार के लिए मौमत पैगंबर अभी लागों होना चाहिए और उसके लिए वंचित बहुजन आगाडी पुरे महारास्टे में अटे टाइम सेम टाइम सभी जगे आंदोलन कर रही है और ये बड़े पैमाने वर हजारों के संक्या में पुरे महारास्टे में लाकों के संक्या में अंदोलन हो रहा है इस अंदोलन में सभी हमारे मुस्लिम मही नाकपुर के शिरकत किये है जैविम